हेलो फ्रेंड्स, फेलकम टू आल इन वन, फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक नई सिक्षड योजना जो हिंदी कक्षा छेकी है और जिसका प्रकरण है बादल चले गए भी, लेकर आई हूँ, मुझे उमीद है कि यह सिक्षड योजना आपको पसंद आएगी, यदि यह सि पाठो या विशय की, किसी विशय की शिक्षड योजना बनाऊं, तो आपको वीडियो मिल सके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम लिखेंगे शिक्षड योजना और इसमें चार कॉलम बनाएंगे, दिनांग कक्षा विशय और समय, दिनांग हम छोड़ देंग बादल चले गए वे, सीखने सिखाने की सामगरी में हम पाठो का दिक्षा एप पर उपलब्द सामगरी पाठ से संबंधि सुन्दर चित्र ले सकते हैं, चुकि ये कविता है और बच्चे कविता हम बहुत इंटरेस्टेड रहते हैं, तो इसे हम लेबद तरीके से सुनाए तो हमको बहुत जादा जो साहयक सामगरी है, बहुत लेने की आवशकता नहीं है, सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, इवन गतिविधियां, में भी हम चार कॉलम बनाएंगे, क्रमांग, चरड, समय और आकलन के तरीके, क्रमांग में हम तीन भागों में क्रमांग को विभा सिख्षड के बाद में, या सिख्षड के अंत में, समय में जो है सिख्षड की सुरुवात में हम आम तौर पे 5 मिनट का समय देते हैं, और आकलन के तरीके बाद चीतेवन प्रशनोत्री होगी, क्योंकि हिंदी में अधिक से अधिक प्रशनोत्री के द्वारा ही हम अराम से रोचक प्रस्तावना जो हमारी सिख्षड तकनीक है का जादा से जादा प्रयोग करेंगे, या फिर हम इसमें गती विधी भी डाल सकते हैं, तो मैं आपको दोनों विधी बताऊंगी, आपको जो विधी उप्यूप्त लगेगी, आप उसमें से एक विधी को लिख सकते हैं शिख्षड के सुरुआत में, शिख्षड बच्यक बच्चे को गोल गहरी में बिठा कर स्वाएं, बीश में खड़े ओकर उनसे प्रशन करेंगे, कि जब बारिस होती है तो आकास में क्या छाय रहते हैं, तो बच्चे जबाब दे सकते हैं, बादल छाय रहते हैं, बारिस स कट जाते हैं तो इस प्रकार हम बच्चों को बताएंगे कि आज हम बादल चले गए नाम की एक कविता को पढ़ेंगे इसके अलावा फ्रेंड्स हम इसमें गती विधी भी डाल सकते हैं अगर हमें इच्छा हो तो यह हम रोचक प्रस्तावना या गती विधी दोनों सीक्षर तकनीक का उप्योग कर सकते हैं जैसे घती वीजी में हम बच्चों को बताएंगे कि बच्चों कि वर्षा रितो समंधित कोई विध्चों को सुना के और बता सकते हैं कि आज हम बादल चले गए पाट को पढ़ाएंगे जैसे हम यह अगर कविता कहनी है तो हम लोग बच्पन में पढ़ चुके हैं अम्मा जरा देख तो ऊपर चले आ रहे हैं बादल तो इससे समंदी सुना सकते हैं या हम एक और कविता है पानी बरसा चम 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 या कोई भी इस तरह कि कोई भी कविता से हम गतिविदी को स्टार्ट कर सकते हैं तो आप इन दोनों मतलब जो टकनीक है इन दोनों में से जो भी चाहें आप इसको एक को लिख सकते हैं अगली हाडिंग है हमारी सिक्षड के दौरान सिच्छक कविता को लैबद उचित औरो आरो में औरो आरो में पढ़ने के साथ भ दोका निवार अलश्थां करते जाएंगे बीज बीच में बच्चों को भी उठाकर उनकी समझ और समझ को समझने के लिए प्रश्नोत्तम्त्र अबहाव को उन से पूछेंगे कि बच्चे कविता को रूची ले रहें समझना है इस सीच को जानने के लिए बच्चों को भी ह हम शक्री रखेंगे अगली हेडिंग है हमारी क्रम संख्या में हम गर डालेंगे और चरम ने शिक्षड के बाद कख्षा को समंदित कविता या गाना सुन सकते हैं अगर हम पहले उसमें गति विदी को डाल दिये हैं तो हम इन प्रशनोतर विदी को यहां डाल देंगे अगर हमने गति विदी को बव्योग किया है तो हम जो है सिक्षड के अंत में वर्सा रितू में उपयोग की जाने वाली वस्तुम का चित्र बनाने के लिए बच्चों से कह दे सकते हैं जैसे किसी बच्चे ने छाता बनाया तो हम कहेंगे अब छाते पे कुछ बाकि बोलो इसके बाद ग्रीक कार में यदि कुछ वर्सों तक बच्चों को प्रशन देंगे कि यदि कुछ वर्सों तक बादल ना आया ठाक पानी बिल्कुल ना वर्से तो क्या-क्या समसाएं आ सकती हैं बच्चे इस पर चिंतन करें और सोच कर ले आएं क्योंकि फ्रेंड्स हमने जो है सीखने के जो चरण है इरैक जिसे कहते हैं E-R-A-C मतलब experience है reflection है चिंतन बच्चों को चिंतन करवाना बहुत जरूरी है बच्चे जब सोचेंगे तो उनका जो है विकास होगा तो ये चिंत सब्सक्राइब करें ताकि जो है मैं जब भी सिख्षड योजना डालूं आपको तुरंत बच्चों के अंतर गति प्रश्न आ जाएगा सिक्षड की आगामी योजना बच्चों को छोटे बड़े एकल सम्हूं में कार का उसर देने हैं तो गतिविधियां बनाएंगे तो इ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो है मैं जब भी सिख्षड योजना डालूं आपको तुरंत उपलब्ध हो सके